नमस्कार, हुंकार आवमे में आपका स्वागत है, मैं हूं संजय समर। पूरा विश्व करोना की कहर से छट पटा रहा है। ऐसे में भारत के प्रधान मंत्री नरेंद्र भाई मोधी ने तीन मई तक लोगडाउन को बढ़ा दिया है। इस्थितियां समाने सी होती नहीं दिखाई दे रही हैं। गरीबों के लिए यह कहर कब तक चलेगा यह कहना मुश्किल है। लेकिन प्रधेश में क्या इस्थिति है। इससे निप्टारे के लिए क्या-क्या जुगाड सरकार ने कर रखा है। इस पर हम बात करेंगे भारती जनतापाटी के परदेश उपाध्यक्ष परदीब बर्माजी से। परदीब बर्माजी ओंकार आवव में में आपका बहुत-बहुत स्वागत है। परदीब जी से हम कोरोना के बारे में जानेंगे। राजनिती के बारे में जानेंगे और कोरोना से निपठने के लिए भारती जनता पाटी ने देश भर के लिए क्या-क्या प्रोग्राम बनाया है, इन विशयों पर हम बात करेंगे. तो परदीप जी सबसे पहली चर्चा में हमें आप ये बताइए कि कोरोना चीन के बुवाम से चला, लगभग 11,000 किलोमेटर दूर अमेरिका, 12,000 किलोमेटर दूर इटली, भारत, ये सब जगे पहुँच गया, लेकिन पाकिस्तान अभी तक परभावित नहीं हो पा रहा है, वहां सब कुछ समाने सी इस्थितिया है, सूचना है, ऐसा, क्या कहीं है, देखिए, कोरोना वाइरस जीन से चल करके उन देसों में सबसे पहले पहुँचा, या बहुत आसानी से पहुँचा, जहां पे अंतरास्टिय यात्राइं खूब होती है, भारत उन देसों में से है, जहां बहुत बड़ी संख्या में भारत के लोग बाहर जाते हैं और बाहर से लोग भारत आते हैं, तो इस कारण से भारत में और अन्य यूरोपियन कंट्री में ये बहुत जल्दी पहुँच गया, पाकिस्तान में थोड़ा अंतरास्टिय आना जाना कम है, लेकिन उनके य तो धो ही है कि उनके यहां बहुत जादा इंटरनेशनल ट्रीफल करने वाले लोग नहीं है, बाहर से बहुत लोग आते नहीं है उना कि यहां जाते नहीं हैं से िन्ड़ एक तरह से लॉक्ट एक नोमी न मुल न के कारण थोड़ा वो पचे हुए से लगते हैं अब जहारखंड में कोरोना पूरी तरसे पाउं पसार चुका है ऐसा लगता है ऐसे तो अभी जाच की बेवस्था नहीं है जिसे कुछ खुल करके सब कुछ सामने नहीं आ रहा है लेकिन कोरोना को लेकर करके राजनीती भी स्टाट हो कुछ खास लोग के करण कोरोना फेला है ऐसा बताया जा रहा है देखिए ये राजनीती का विसे नहीं है इसमें कुछ बातें तो जो सब के सामने अब आ चुकी हैं कि कुछ लापरवाहियां हुई तबलीगी मरकज नाम का एक संगठन देश में काफी दिनों से 1926 से काम कर है और इस समय उसके जो आयोजग थे जो मरकज की जो जमाते बैठती थी उसके जो आयोजग थे उन लोगोंने कुछ लापरवाहियां की कुछ थोड़ा इसको इस खत्रे को कम करके भापा और लोगडाउन अवधी के दौरान भी काफी बड़ी संख्या में लोगी कठे रहे ये जानते हुए भी कि हमारी जमात में बहुत बड़ी संख्या में विदेसों से भी लोग आये हुए हैं तो अब वो जो विदेस से लोग आये थे इनकी जमात में भाग लेने के लिए उन लोगों के माध्यम से चुकी बहुत क्लोज और बड़ी संख्या में लोग एक जग उनके आयोजकों के द्वारा या उस संगठन के द्वारा इसे इतनी गंबीरता से नहीं लिया गया या जो सासन के द्वारा जो नियम बनाए गए थे उन नियमों का पालन नहीं किया गया तो इसके कारण ये दुरगटना पुरे देश में घटी है और उसी का दन से जारकन भी जेल वहा है आप देखिए जो हिंद पिड़ी में मरकज की जो बैठक हुई थी उसके बाद वहाँ से काफी बड़ी संख्या में लोग जारखन के जिलों में अनन जिलों में गए और आज बोकारों आप देखिए काफी प्रभावी थे दीरे दीरे सभी जगह उनके संपर्क में अगर वो इन्फेक्टेड थे और वो सक्रिय थे पॉजिटीव थे और सक्रिय रूप से पॉजिटीव थे तो उनके संपर्क में आने वाले लोग कोरोना वायरस के वाहक बन गए और उनके संपर्क में आने वाले लोग और भी बहुत लोग धीरे धीरे बनेंगी विमारी का आना कोई नई बात नहीं है बीमारी आते रहती है कि ब्लेक जैसी बीमारी आए इनसे फ्लैटिक साया क्या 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 यह सब से लोगोंने लड़ा लेकिन इस तरह से स्वास्त कर्मी सफाई कर्मी पर ठुख दिया जा रहा है पत्थर बा जो उनके बीच काम करते हैं, मरकच के जो लोग हैं, उनकी गलतफ़मी को दूर करना चाहिए, उन्हें तोड़ा चीजों को असपस टूप से बताना चाहिए, ये बिमारी कितनी खतरनाक है, कितनी संक्रामक है, और ये मनुस्य से मनुस्य में फैलने वाली बिमारी है, तो इसम कोई अलग से टार्गेट नहीं किया जा रहा है, जो प्रोटोकॉल बना है, इस बिमारी के रोगताम के लिए, उस प्रोटोकॉल के तहत ही सरकारी करमचारी आपको लोगडाउन करने का प्रयास कर रहे हैं, ये अलग से कोई बदले की भावना से, या आपको टार्गेट करक है, तो इनका फ्रस्टेशन कम होगा, गुसा कम होगा, और ये बड़ा दुर्भागेपूर्ण है कि जो कोरोना वारियर्स हैं, जो कोरोना की रोक थाम और कंट्रोल के लिए अपनी जान पे खेल करके समाज में जाके काम कर रहे हैं, चाहे वो चिकस्त हों, चाहे नर्स हों, चाहे पारामेडिक्स हों, या पुलिस करमी हों, तो उनका समान होना चाहिए, वो हमारे लिए रोड पे हैं, हमारे लिए अपने जान को जोकिम में डालके वो काम कर रहे हैं, अब देखिएगा देश के बड़े हिस्से में उनका समान किया जा रहा है, जब वो गलियों से ग बड़े पढ़े लिखे लोग, डॉक्टर, चार्टर एकाउंटेंट ये आगे आएं और अपने समाज में एक कम्यूनिकेशन अस्थापित करके इस गलत्वमी को दूर करें और ये समझाएं कि ये जो सुरक्चा कर्मी या पुलिस कर्मी आपके बीच में आके काम कर रहे हैं, ये आपके हित के लिए हैं, कोरोना को कंट्रोल करने के लिए आपके बीच में आये हैं, इनका आप सहयोग करें। अब कोरोना पिडित जो नहीं रह रहे हैं मतलब एक्सपायर कर जा रहे हैं उनको दफनाने के लिए को लेकर कभी पूरे देश में एक जमिला खड़ा हो जा रहे हैं अब करोना की गलत फ़हिया है अब करोना के मरे हुए व्यक्ति से यह विमारी नहीं फलती है जब तक कि आप उसको चुहेंगे नहीं उसको नहलाइं उसके लिए गाईड लाइन है कि जो व्यक्ति को और फीडी थो करके और उसकी मृत्ती हुई है तो उससे कैसे हैंडल करना ह प्रफना देने के बाद ही कुरोना का कीड़ा जिन्दा रहता है। इसको सीधे सीधे जलाने की बातों कहते हैं या फिर सहर से दूर गफी दूर। देखे आपने देखा होगा कि यूरोप में और चीन में जहां हमेशा से मृत सरीर को दफनाने की परंपरा रही है। उन देशों ने भी कोरोना पीडित व्यक्ति जिसकी मृत्यू हो गई है उसे जलाया है। जलाने के बाद तो ये सबसे सेफ है इसमें कोई दोराय नहीं है। पूरे विश्व के विज्ञानिक मानते हैं कि कोरोना पिडिद व्यक्ति की जम्रित्यू हो जाती है तो उसको जला देना ही सबसे ज्यादा सेफ है और यह अगर हो तो इसमें कोई हर्ज नहीं है इससे क्या होगा कि उस बिमारी के उस व्यक्ति के सरीर से कहीं और फैलने का खत जो मद में क्या क्या काम हुआ है भारती जंतपाटी भी गरीबों के लिए यह समाज के लिए इस कोरोना से निपटने के लिए क्या क्या कर रही है तो सबसे पहले मैं प्रदीप जी बताऊंगा कि या पूछना चाहूंगा आप से कि सरकार नहीं बनी यहां जारकंड में बं के बनी थी कि यह आदिवासियों और गरीबों की सरकार है और जब वो सरकार में आये तो यह देश की पहली घटना है कि कोई सरकार सपत लेने के साथ साथ यह कहना सुरू करे कि हमारा खाजाना खाली है पूरो की सरकार ने खाजाना खाली कर लिया है ऐसा नहीं होता है जो भ और ये देश ने पहली बार देखा कि किसी सरकार ने सपत लेते ही ये कहना शुरू करिकि किया कि हमारा ख़जाना खाली है। खबर चापी की ट्रेजरी में पचीस सो करोर रुपया है और है तो खाजाना पहर हुए होते हैं जिसे वो आइस देखता है और कई वींग होते हैं जो कि सरकारी पैसों पर नजर रहती है पैसा निकलता है आरवी आई से आता है ट्रेजरी में आता है बैंकों के माध्यम से राज़ सरकारें के इंदर से मांगती हैं, पैकेज मांगती हैं, वो चीजें अलग हैं, लेकिन एक दम से सपत लेते ही ये कह देना कि राज्य का खाजाना खाली है, ये हमको लगता है कि देश के इतिहास में ये फैली घटला है, जब किसी सरकार ने ये कहा, और उसके बाद सं राजनीती करने में विस्वास नहीं करती है। राज्य में कॉरेंटाइन बेडों की संख्या आप देखे कितनी कम है। आपके सवा तीन करोड की पॉपलेशन वाला राज्य है। यहां अगर आप 0.02% बेड भी जो मिनिमुम रिक्वार्मेंट को भी अगर आप पूरा करते हैं तो छे साड़े छे हजार कॉरेंटाइन बेड चाहिए। आपने अभी तक उतना नहीं किया। टेश्ट की फैसलिटीज राज्य के हर कोने में भी सुरू नहीं हुआ। पूरा संथाल परगना खाली पड़ा हुआ है। तो जिस स्टीट से जिस त्वरित गती से करना चाहिए था वो नहीं हुआ। और समाज में बहुत सारा वर्ग है जो सेवा करने को तैयार हैं पारामेडिक्स हैं और हैं उन्हें चिन्नित करके उनकी सेवा लेनी चाहिए थी। उन्हें सरकार को उन्से बात करनी चाहीती। बहुत सारे प्राइबेट लेम हैं। एक वर्ग विसेश के ही लोगों को तैनात किया गया तो इस प्रकार से अगर प्रसासन धरम के आधार पे और चीजों के आधार पे अगर बाट करके प्रसास की अकारे करने लगेगा तो आने वाले दिनों में इस्तिती कंट्रोल के बाहर हो जाएगी हम एक गलत उदाहरण प् पार्टी ने अपना कड़ा अबजेक्शन किया है आप देखिए 25 तारिक से जब ये लॉगडाउन सुरू हुआ तो गरीबों को या अन्य लोगों को जिस रफ्तार से अनास सामगरी वगर पहुचाना चाहिए था उन नहीं पहुच पाया तो समाज खड़ा हुआ भारती ज खड़े हुए और उन्होंने पूरे राज्य को समाला भोखों को अनदिया अनाज पहुचाया बड़ी संख्या में आप देखिए भारती जंता पार्टी ने अपने राज्य में जो फीड दनीडी एक कारेकरम चलाया जिसमें मोधी अहार के नाम से हम लोगोंने कम्यूटी क चेन और कच्छे रासन का किट बना करके लोगों के घरों तक पहुचाया हम लोगोंने सात लाख से ज्यादा लोगों को अब तक भोजन कराया है सवा लाख लोगों के घर पे हम लोगोंने खाने का रासन का पैकेट पहुचाया ऐसी कई संगठनों ने किया है बड़ी संख्या में किया है, कहने का तात्पर है कि सरकार को जिस रफ्तार से, जिस तेजी से जो अनाज उपलब्द कराना चाहिए था, लोगों को वो नहीं करा पाई इक बिसेस पैकेस की बात कहीं आपने अभी, ये हमंन सरकार भी केंदर से चाहती है, उसमें भर्ति जनता पाटी की क्या भूमका होगे, क्या उनके समर्थन पत्र लिखेंगे किंदर सरकार को आप लोगों देखे राज्य सरकार की जो भी जरूरत है केंदर की सरकार इतनी समवेदन सील है कि वो बातचित करके वो तुरंत वो चीछें उपलब्द करा रही है। जरूरतों को वो समझती है। राज्य की जो भारती जनता पाटी की काई है वो भी राज्य की जरूरतों को अपने केंदरी नेतरितों को बताती है। पूरे देश में कर रही है और जारकंड में भी कर रही है। अभी मोदी आहर का जिकर किया आपने। यह मोदी आहर चल रहा है। हमने अभी देखा आपके गेट के पाहर भी हजारों के भीड़े लगी हुई है। यह कब तक चलाएंगे चुकि यह तीन माई तक बढ़ गया। देखे यह सुरुवाती दिरों में चलाना बहुत जरूरी था। अब तो धीरे-धीरे करके लोगों के घरों में अनाज पहुँच गया है। पीडिये सिस्टम से भी लोगों को अनाज मिले हैं। दस कीलो जो चावल मिलने वाली बात है वो भी मिलना सुरू हो गई है। राज्य सरकार ने एक अच्छी पहल की है कि उन्होंने मुखिया के माध्यम से भी जरूरत मंदों को चावल दिलवाया है। तो ये सारी चीजें होने के बाद अब जरूरत थोड़ा लोगों की कम हुई है। माचार पत्रों ने बड़ा खवरेज भी दिया था इसका अपने पुर्वी सिंग्रूम जिले में बहुत दूर दराज के सवर गाउं तक भी भारती जनता पार्टी के कारेकरता पहुंच करके और सवर घरों में उन्होंने अनाच पहुंचाया जिनके गरों में अनाच का ए है कि हमारे रहते इस राज में किसी भी व्यक्ति को हम भूखा सोने नहीं देंगे अच्छा प्रदीप जी अब चलते चलते मेरा अंतीम प्रस्ण यह इस लॉकडाउन के लिए जनता को क्या संदेश देना चाहेंगे आप क्योंकि बड़े पहमानी परलोग सानत पर निकल ज जहान है तो एक स्लोगन के हिसाब से बताइए या क्या कहना चाहेंगे आधरणी प्रदान मंत्री जी ने जो स्लोगन दिया है स्टे होम स्टे सेफ मेरा भी संदेश यही है प्रदान मंत्री जी अपने बार बार के संवोधन में लगातार एक बात पे बल दे रहे हैं कि हम सो उन्होंने बहुत असपस संदेश दिया था कि परिवार के लोग भी एक साथ सटके खड़े ना हो, सोसल डिस्टेंसिंग का पालन करें, एक जगई कठा ना हो, देखिए ये जो कोरोना एक संक्रामग बिमारी है और मनुस्य से मनुस्य में फैलती है, कोई भी संक्रमित व्यक् तो इस विमारी के रोक थामका, इस चैन को तोड़ने का जो ये संक्रमण का चैन है, इस चैन को तोड़ने का एक ही तरीका है कि हम सोसल डिस्टेंसिंग का पालन करें, हम घर में रहें ज्यादा ज्यादा, बिना जरूरत के हम बाहर नहीं निकलें, जरूरत पे ही हम बाहर ज फिलों में काबू पाएंगे ठीक ही कहा परदिव बर्मा जी ने कि कोरोना से लड़ने के लिए हमें जो जहां है वहां रहना पड़ेगा तभी देश बचेगा राज बचेगा समाज बचेगा और अपना गाउं बचेगा तो परदान मंत्री ने कहा है कि तीन महीं तक लोकडा आने के लिए मुझे दिए इजाज़त फिर मिलेंगे किसी नए सक्स के साथ नमस्कार